नर्थ नर्थ इस्ट वार्ड गती करते हुए श्राष्टर कच कोस्ट के तरफ आगे बढ़ रहा है और जखाओं से लगभग एकसो सी किलेमेटर दुरी पे साउथ वेस्ट दिशा पे नर्थ इस्ट अरिवेंसी में केंडरी बूत है अभी इसका जो विंट स्पीड है वो भी 125-135 गोस्टिंग टू 150 किलिमेटर पर आवर चल रहा है और आज सामक तक ये तटकी पास पहुंचेगा और जखाओं के असपास स्वराष्टर कच और पाकिस्तन कोस्ट को हीट करेगा और तब इसका विंट स्पीड 115-125 केमपेज गोस्टिंग टू 140 केमपेज होने का फुर जैसे हमने पोहले बताया था कि आज साइक्लोन थोड़ा से वीक होने का समावना था और 125-135 गोस्टिंग 145 विंट स्पीड हम एक्सपेट कर रहे थे चुबे और एसी हुआ है तोड़ा से विंट स्पीड अभी साइक्लोन के सेंट्री आसपास कम हुआ है मगर फिर ये एक वेरी सीवियर सेक्लोन स्टर्म है जैसे आप यहां देख रहे हैं यह एक वेरी सीवियर सेक्लोन स्टर्म है और यह आगे नौर्ट इस दिशा पे सुराश्टर कोच और एट जिंग पाकिस्तन को तरव बढ़ रहा है जोड़ा ऐसा एक्सलेंट कर दीजिए कि जो आम लोग ह को समझे थोड़ा जाए कि गंबीर कितनी सिटी और किस तरह एक वेरी सीवियर सेक्लोन स्टर्म है और इसका नमेजिक पोटेंशियल है इसमें पेड़ गिर सकता है ब्रांच गिर सकता है और जो छोटे मकान है इसे ठचड हाउस है स्लॉम से मिट्टी का घर है और तीन हाउस अजबस नमेज अगर है यह सबीं इसमें हो सकता है और इसके साथ साथ टैडल वेब भी आशकता है जब शाक्लोन तक की पास आएगा और हैवी टू भेरी यविरेंफिल कि साथ कुछ इलाएक एक्स्ट्रिमली हेवियरेंफिल हो सकता है जो कोस्टाली स्टीट से